आगरा के ग्रामीड इलाकों में भी आज हम पहुँचे और हमने ये जाना कि आगरा का किसान आखिर क्या सोच रहा है ग्रामीड इलाके में जो किसान है उसके क्या मुद्दे है, क्या परिशानिया है, कितना यहाँ पर काम हुआ, कितना यहाँ पर विकास हुआ और ग्रामीर शेत्र की जनता किसका विजय तिलक करने का मन बना रही है आगरा शेहर का मिज़ाज आपने समझ लिया विसके बाद हम पहुँचे हैं ग्रामीर इलागों में उबर खाबर रास्तों से होते हुए एक गाउं में दाखिल हुए आगरा में चुनाव इस वक्त पूरे शबाब पर है और पूरे उत्तरप्रदेश की राजनीती का केंद्र इस वक्त किसान बना हुआ है आगरा की ग्रामीर विधान सबा शेत्र में इस वक्त हम पहुँचे हैं यहां के किसानों के मुद्दे क्या हैं किसान यहां का कितना खुश है और जितनी राजनीती किसानों पर होती है क्या किसानों के लिए उतना काम भी होता है आज इस गाउं के शेत्र में हम यहां के किसानों से बात भी करेंगे और इनके मुद्दों को भी समझने की कोशिश करेंगे सड़क पे गहरे गड़े थे और लोगों की जुबान पर शिकार देखे आगरा के ग्रामीड इलाके में हम मौझूद हैं और ये जो सड़क आप देख रहे हैं अगरा के ग्रामीड इलाके में इस वक्त हम पहुंचे हैं आलू का खेत आप मेरे पीछे देखेंगे और यहां पर किसान काम कर रहा है इन किसानों से ही बात करने की कोशिश करते हैं कि यह किसान कितने खुश हैं कितनी इनकी नाराजगी है क्या यहां के मुद्दे हैं क्या इनके मुद्दे हैं कैसे चल रहा है यह काम खेत में काम कर रहे किसान जमीन खोद कर आलू निकाल रहे थे और जब पूछा कि किसके माथे पर विजत लग होगा तो जवाब आपको भी एहरान कर देगा आगरा की शहरी और ग्रामीड इलाके का मिजाज बता रहा है कि किसके सिर सजेगा सत्ता का ताज किसके माथे पर होगा विजत लग लेकिन हमारा सफर यहीं नहीं रुका हम निकल पड़े ताज नगरी से चूडियों के शहर विरुजाबात के लिए एबीपी गंगा के लिए आगरा से गुण्यन दिक्षित के साथ ब्योरन पॉक्ट